हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग semester first major course English का सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये जो सिलेबस मैं आप सभी के बीच डिस्कस करने जा रहा हूँ semester first major course English का, ये ऑल ओवर बिहार के सभी यूनिवर्सिटी के लिए मान्य रहेगा, क्योंकि आपको पता है अब बिहार के अंदर चार साल का ग्रेजुएशन हो रहा है और फोर ईयर ग्रेजुएशन के लिए हर एक सब्जेक्ट का सेपरेट सिलेबस राजभवन की ओर से जारी किया गया है और वो सिलेबस ऑल ओवर बिहार के सभी यूनिवर्सिटी के लिए मान्य है, यानी सेम सिलेबस रहेगा। जिस प्रकार से टेंथ और ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम होता है एक ही सिलेबस के अनुरूप, उसी प्रकार से अब बिहार के अंदर ग्रेजुएशन भी होगा। एकमात्र सिलेबस रहेगा पूरे बिहार के लिए, हर एक सब्जेक्ट का अपना सेपरेट सिलेबस रहेगा। इस वीडियो में Major Course English का सिलेबस मैं आप सभी के बीच डिस्कस करने जा रहा हूं। दोस्तों जब आप semester first major course English का सिलेबस देखोगे फिर आप पाओगे सिलेबस काफ़ी छोटा है। आपके सिलेबस में केवल और केवल चार चैप्टर ही मेंशन है। पहला चैप्टर का नाम है अभिज्ञान शकुंतलम और इसके राइटर है कालिदास। दूसरा जो चैप्टर है इस चैप्टर का नाम है dicing, the sequel of Dicing and the book of assembly hall in Mahabharat और इसके राइटर है वेद व्यास। महाभारत का ये तीनों सेपरेट चैप्टर है, the Dicing, the sequel of Dicing and the book of assembly hall in Mahabharat. अब आइए तीसरे चैप्टर की ओर। तीसरा जो आपका चैप्टर है इस चैप्टर का नाम है मृषकटिका और इसके राइटर है शूद्रक। लास्ट यानी चौथा जो आपका चैप्टर है इस चैप्टर का नाम है बालकांड और ये रामायण का पार्ट है। जब आप रामायण पढ़ोगे फिर वहाँ पे पाओगे कि ढेरों कांड है, आप केवल और केवल बालकांड को ही पढ़ोगे क्योंकि आपके पेपर में बालकांड से ही सवाल आएगा। और आपको पता है रामायण का ये पार्ट है तो रामायण किसके द्वारा लिखा गया है? वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा गया है। तो यही चार चैप्टर आपको पढ़ना होगा। एक बार फिर मैं रिपीट कर देता हूँ। पहला जो चैप्टर है इस चैप्टर का नाम है अभिज्ञान शकुंतलम, संस्कृत लैंग्वेज में लिखा गया है कालिदास जी के द्वारा। दूसरा जो चैप्टर है ये महाभारत का है। महाभारत के अंदर तीन चैप्टर जो है ये आपके सिलेबस में मेंशन है। पहला है the Dicing, the sequel of Dicing and the book of assembly hall. यही तीन चैप्टर पढ़ना है आपको और ये तीनों महाभारत का पार्ट है और ये तीनों सेपरेट है, the Dicing, the sequel of Dicing and the book of assembly hall, तीनों सेपरेट है, बाद बाकी तीनों का लिंक एक जगह से ही है और ये वेद व्यास के द्वारा लिखा गया है। तीसरा जो चैप्टर है इसमें आपको पढ़ना है मृच्छकटिका और इसके राइटर है शूद्रक। लास्ट जो चैप्टर है इसमें आपको पढ़ना है रामायण का बालकांड, जिसके राइटर है वाल्मीकि जी। तो टोटल चार चैप्टर हो गया। इन्हीं चार चैप्टर से आपके पेपर में सवाल पूछा जाएगा। अब मैं आपको एग्जाम का पैटर्न बतला देता हूं। देखिए, ये जो आप Major Course English देखे हो सेमेस्टर फर्स्ट का, ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। हंड्रेड मार्क्स में से सत्तर मार्क्स का एग्ज़ाम ही आपका यूनिवर्सिटी, आपका बोर्ड लेगा। रिमेनिंग सत्तर मार्क्स का एग्ज़ाम आपका खुद का कॉलेज लेगा। और कॉलेज किसी भी प्रकार से ले सकता है, प्रैक्टिकल करा के भी ले सकता है, वाइवा करा के भी ले सकता है, या फिर किसी भी प्रकार से एमसीक्यू फॉर्मेट में या लिखित एग्जाम करा के भी ले सकता है। तो ये कॉलेज पे डिपेंड करता है। बाद बाकी आप इस तीस मार्क्स के लिए निश्चिंत रहना, यहाँ पे आपको मैक्सिमम मार्क्स मिल जाएंगे क्योंकि इसका एग्जाम आपके कॉलेज में ही होगा। रह गया सत्तर मार्क्स, तो सत्तर मार्क्स के लिए आपको तैयारी करना है। ये जो आप चार चैप्टर देखे हो, उन चार चैप्टर से सत्तर मार्क्स का सवाल पूछेगा आपका यूनिवर्सिटी। और यूनिवर्सिटी तीन प्रकार का सवाल पूछेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन। ऑब्जेक्टिव टोटल दस सवाल पूछे जाएंगे और ये कंपलसरी रहेंगे, दसों का जवाब देना ही होगा। एक सवाल रहेगा दो मार्क्स का, तो दस ऑब्जेक्टिव का सवाल हो जाएगा बीस मार्क्स का। शॉर्ट क्वेश्चन टोटल छः पूछे जाएंगे, छः में से आपको चार का ही जवाब देना होगा और चारों पाँच पाँच मार्क्स करके रहेंगे, तो बीस मार्क्स का आपका शॉर्ट क्वेश्चन भी हो जाएगा। लॉन्ग क्वेश्चन टोटल पाँच पूछे जाएंगे, लेकिन आपको पाँच में से केवल और केवल तीन का जवाब देना होगा और तीनों रहेगा दस दस मार्क्स करके, यानी तीस मार्क्स का आपका लॉन्ग क्वेश्चन हो जाएगा। जब आप इस तीनों को ऐड करोगे तो बीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव, बीस मार्क्स का शॉर्ट क्वेश्चन और तीस मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन, सत्तर मार्क्स हो जाता है। और सत्तर मार्क्स का ही एग्जाम आपका यूनिवर्सिटी, आपका बोर्ड लेगा और इन्हीं सत्तर मार्क्स के लिए आपको बढ़िया से तैयारी करना है। अगर आप मेजर कोर्स रखे हो, सेमेस्टर फर्स्ट का स्टूडेंट हो और बढ़िया से सिलेबस को कवर करना चाहते हो, फिर बेहिचक आप हमारे साथ जुड़िए। मैं आपको इन चारों चैप्टर का बढ़िया से एनालिसिस करके वीडियो शेयर कर दूंगा। चैप्टर वाइज मैं आपको क्वेश्चन पेपर शेयर कर दूंगा, गेस पेपर शेयर कर दूंगा और उनमें तीनों प्रकार का सवाल रहेगा, लॉन्ग क्वेश्चन भी रहेगा, शॉर्ट क्वेश्चन भी रहेगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी रहेगा। और हाईलाइटेड क्वेश्चन आता है एग्जाम में, इसलिए आप लोग हाईलाइटेड क्वेश्चन ही करना, बढ़िया से हो जाएगा। छोटा सा सिलेबस है, चार चैप्टर है, अगर आप बढ़िया से पढ़ दोगे ना तो पंद्रह दिनों के लिए चैप्टर है, पंद्रह दिन के अंदर आप इस सिलेबस को फिनिश कर दोगे, कहीं से कोई इशू नहीं होगा। तो आप में से जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमारे साथ जुड़िए। घर बैठे मैं आपको इन चारों चैप्टर का बढ़िया से तैयारी करा दूंगा, हर एक नोट शेयर कर दूंगा, रिकॉर्डेड वीडियो शेयर कर दूंगा। इतना ही नहीं, आपको अपने WhatsApp ग्रुप में ऐड करूंगा। जब तक आपका सेमेस्टर फर्स्ट का एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक उस ग्रुप के माध्यम से मैं आपका हेल्प करूंगा। इतना ही नहीं, कोई डाउट आएगा फिर आप मुझे डायरेक्ट कॉल करोगे शाम में, मैं आपको टाइम बता दिया करूंगा और फिर मैं वहां पे आपका डाउट लूंगा। और सेमेस्टर फर्स्ट तक ही मैं आपका हेल्प नहीं करूंगा, लास्ट सेमेस्टर तक मैं आपका हेल्प करूंगा। इसलिए आप सभी हमारे साथ जुड़िए और फी नॉमिनल रहेगा, नॉमिनल फ़ी में ही मैं आपको सेमेस्टर फर्स्ट का बढ़िया से तैयारी करा दूंगा। तो जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड हो हमारे साथ जुड़िए। ये मेरा WhatsApp नंबर है 7048928746। Thank you so much everyone.